ब्रेकनंतर बघूया गोव्यात सध्या निवडणुकीची रणधुमाळी सुरू आहे. गोव्यात यंदा भाजपने निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर जोरदार प्रचार केल्याचंही बघायला मिळत आहे. देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी तसंच केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरींसह अनेक बडे नेते गोव्यात प्रचारासाठी दाखल झाले होते. दरम्यान गोव्याची सध्याची राजकीय स्थिती आणि भाजपने कशा पद्धतीने गोव्यात काम केलंय या संदर्भात न्यूज एटीन नेटवर्कच्या वरिष्ठ संपादक प्रीती सोमपुरा यांनी भाजप प्रभारी देवेंद्र फडणवीस यांच्याशी एक्सक्लुझिव्ह बातचीत केली. पाहूयात.
गोवा में मतदान को लेकर अब कुछ ही समय बाकी है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर अमित शाह से लेकर सभी दिग्गज नेताओं को बीजेपी ने चुनावी मैदान में उतार दिया है। इस बारे में हम बात करते हैं देवेंद्र फडणवीस जी से। स्वागत है आपका।
जी धन्यवाद।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सभा में कहा है कि कांग्रेस मुक्त भारत की बात कही है।
देखिए, अ, प्रधानमंत्री जी ने यह कहा कि मैंने जो कांग्रेस मुक्त भारत की बात पहली बार कही थी वो गोवा में कही थी और भारत के लोगों ने उसको सच करके दिखाया। और कांग्रेस मुक्त भारत का अर्थ ये होता है कि जिस संस्कृति को कांग्रेस ने तैयार किया, एक घराने की, अ, पूरी सत्ता और केवल भ्रष्टाचार, अनाचार, दुराचार, ये सारी चीजें समाप्त करने का बीड़ा मोदी जी ने उठाया और आज बहुत बड़े हद तक वो इसमें सफल हुए हैं। तो मुझे लगता है कि उसी बात को उन्होंने यहाँ दोहराया है।
और लेकिन, अ, जिस तरीके से सर्वे आ रहा है उसमें आ रहा है हंग असेंबली आएगी, आपको क्या लग रहा है?
देखिए, मुझे लगता नहीं है, क्योंकि, अ, हम लोग भी ग्राउंड में जो असेसमेंट लेते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि इस बार लोग पूर्ण बहुमत देंगे। देखिए, गोवा में, अ, एक बड़ा मुद्दा तो स्टेबिलिटी भी है और लोगों ने ये देखा है कि बीजेपी एक स्टेबल गवर्नमेंट दे सकती है। तो मुझे पूरे तरीके से लगता है कि इस बार, अ, there will be no hung assembly, लोग, अ, हमको पूर्ण बहुमत देंगे।
लेकिन गोवा की राजनीति जो है हमेशा अटपटी सी रही, आया राम गया राम चलता रहता है, या कोई पार्टी किसी पार्टी में मर्ज हो जाती है, जैसे हमने पिछली बार देखा था। तो क्या लग रहा है इस बार ऐसा नहीं होगा?
देखिए, गोवा की एक अपनी विरासत भी है राजनीति में और, अ, कई लोग इधर उधर जाते हैं, कई पार्टियों में जाते हैं आते हैं, क्योंकि, अ, कॉन्स्टिट्यूएंसी छोटी है तो व्यक्ति महत्वपूर्ण हो जाता है। कई लोग, अ, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी को बिल्कुल अपना गढ़ बना लेते हैं, तो वो, अ, जब जिस प्रकार से चाहते हैं वो कर सकते हैं। ये एक अपनी विरासत है, लेकिन बावजूद इसके मुझे ऐसा लगता है कि धीरे-धीरे वो बदल रहा है और लोग भी इसको रियलाइज करते हैं। और विशेष रूप से गोवा में, अ, मुझे प्रधानमंत्री मोदी जी पर बहुत लोगों का विश्वास दिखा और लोगों के मन में यह है कि भाई मोदी जी अगर देश को आगे ले जा रहे हैं तो हम भी ऐसी सरकार चुने कि जो मोदी जी के साथ हो।
लेकिन इस बार गोवा में है पूरी खिचड़ी बन गई है। टीएमसी है, आम आदमी पार्टी, एनसीपी, शिवसेना, कांग्रेस और भी राज, जो रीजनल पार्टियां भी है यहाँ की।
देखिए, अ, कुल मिलाकर अगर हम देखें तो, अ, बीजेपी एक सिंगल पोल है और वो अलग-अलग जगह अलग-अलग लोगों से लड़ रहा है। अ, कुछ जगहों पर हमारी लड़ाई कांग्रेस के साथ है, कहीं हमारी लड़ाई हम और एमजी, ये दो ही पार्टियां हैं, एक दो जगह पर हम और आप है, एक दो जगह पर हम और टीएमसी है। अ, शिवसेना का तो कोई वजूद गोवा में दिखाई नहीं पड़ता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि, अ, कुल मिलाकर ये बात आपकी सही है कि बहुत सारी पार्टियां लड़ रही है, पर ये सारी की सारी पार्टियां बीजेपी के खिलाफ लड़ रही है।
तो आपको लगता है इसका फायदा होगा क्योंकि जो वोट बटेगा वो कांग्रेस का बटेगा?
देखिए, मैं, अ, ऐसा नहीं मानता हूं कि केवल कांग्रेस का वोट बटेगा, पर निश्चित रूप से ज्यादा वोट कांग्रेस का बटेगा। और वैसे, अ, अगर हम देखें तो तृणमूल कांग्रेस जैसी पार्टी जो इतना शोर मचाकर आई, आज उसका कोई वजूद दिखाई नहीं पड़ता है। आज कहीं पर भी उसका अस्तित्व, अ, बड़ा अस्तित्व कोई दिखाई नहीं पड़ता है। तो गोवा के लोगों की एक अपनी राजनीतिक सोच है और कुल मिलाकर गोवा के लोग जो है ये बहुत ज़्यादा आक्रामकता पसंद नहीं करते, शांति से जीना चाहते हैं, अपनी एक पॉलिटिकल लीगेसी को लेकर जीना चाहते हैं। तो उसके कारण मुझे लगता है कि, अ, जैसे आज प्रधानमंत्री जी ने भी कहा कि आप या तृणमूल कांग्रेस, ये पार्टियां, अ, गोवा के स्पिरिट को ही नहीं समझ पाई।
लेकिन आपको नहीं लगता कि कई सीटों के ऊपर बागी भी है बीजेपी से, जैसे उत्पल पर्रिकर है, लक्ष्मीकांत जी हो गए?
देखिए, बागी तो है ही और हमको दुख भी है, क्योंकि बीजेपी तो एक परिवार है, परिवार का कोई व्यक्ति अगर परिवार से अलग होता है तो उसका अपना दुख होता है। लेकिन हमने प्रयास बहुत किए। जहां तक उत्पल का सवाल है, हमने उसको दो तीन ऑप्शन दिए और ऐसे ऑप्शन दिए जो सीटें बीजेपी कभी हारती नहीं है। और केवल उतना ही कर हम रुके नहीं, हमने उसको कहा अभी आप यहाँ से चुनकर आइए, पाँच साल बाद आपको पणजी से हम वापस लड़ाएंगे। अभी चूंकि हमने सरकार बनाने के लिए जिनकी मदद ली है उनको अब हम बाहर नहीं कर सकते, वो चुनकर आए, पणजी के लोगों ने उनको चुन कर दिया है। लेकिन, अ, उन्होंने बात नहीं मानी है। लक्ष्मीकांत जी, अ, बिल्कुल हमारे शुरुआत से लक्ष्मीकांत जी ने बीजेपी के लिए काम किया है, तो बीजेपी ने भी तो उनको, अ, अध्यक्ष बनाया, मंत्री बनाया, मुख्यमंत्री बनाया, और मुख्यमंत्री रहते हुए पारसेकर जी एक बड़ी मार्जिन से हारे, जो भी उस समय के कारण रहे होंगे। अब भी हमको ये परिस्थिति दिखाई पड़ती थी कि पारसेकर जी शायद नहीं जीत पाए, इसलिए हमने उनको कहा आप हमारे बड़े नेता हैं, हमारे तो शीर्षस्थ नेता, उन्होंने उनको चॉइस दिया कि आप बताइए आपको केंद्र में, राज्य में कहाँ क्या आप एंगेजमेंट चाहते, पार्टी जरूर आपको वो पद देगी। लेकिन उनका भी आग्रह था। तो अब जब परिवार में इस प्रकार का आग्रह होता है तो कुछ नहीं किया जा सकता।
इसके अलावा इससे हटके एक सवाल है कि फिर से कम्युनल माहौल क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है।
देखिए, इसमें कोई कम्युनल माहौल तैयार करने की आवश्यकता नहीं है। वैसे तो मामला कोर्ट में चल रहा है, मंडे को उसका हियरिंग है, इसलिए इसमें ज़्यादा बोलना भी उचित नहीं होगा। पर मैं इतना ही इसमें कहना चाहता हूँ कि देखिए, स्कूल में तो स्कूल का यूनिफॉर्म होना चाहिए और इस बारे में इससे पहले भी केरला के हाईकोर्ट ने एक डिसीजन दिया हुआ है, तो इस पर फिर नए सिरे से विवाद खड़ा करना, ये मुझे ऐसा लगता है कि क्या जानबूझकर इस प्रकार का विवाद किया जा रहा है, क्या माइनॉरिटीज़ को इकट्ठा करने के लिए इस प्रकार का विवाद किया जा रहा है, इसकी भी जांच होनी चाहिए। पर अब इस पे मैं इसलिए ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि अब सोमवार को उसके ऊपर हाई कोर्ट में हियरिंग होगा, तो मेरे जैसे व्यक्ति ने उसके ऊपर ज़्यादा बोलना ठीक नहीं है।
थैंक यू हमसे बात करने के लिए।
थैंक यू, नमस्ते।
यानंतर इथं वेळ झाली एका ब्रेकची. ब्रेक घेऊयात. पहा फक्त News18 Lokmat.